नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope सब बढ़िया हैं, मस्त हैं। आज के इस वीडियो में यूपी scholarship 2022-23 किन कैटेगरी वालों का पैसा भेजा जाएगा, साथ ही एक गुड न्यूज़ आई है कि हज़ारों की संख्या में जो बचे हुए छात्र हैं उनकी छात्रवृत्ति पुनः एक बार फिर से भेजी जा सकती है। तो क्या ये सिर्फ एक लुभाना बयान है या फिर सच में हकीकत है? बजट इसका क्या अलाउंस देता है, यानी बजट की क्या है असलियत, सारी चीज़ों पे बात करूंगा। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा उन छात्रों के लिए जो बेसब्री से अपनी छात्रवृत्ति का इंतज़ार कर रहे हैं सत्र 2022-23 का। तो चलिए वीडियो को शुरू करें, लेकिन उससे पहले जिन छात्रों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि यूपी scholarship के फील्ड में आपको सबसे ऑथेंटिक अपडेट यहीं पे मिलेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आपको तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक और आर्टिकल है, दो आर्टिकल्स हैं, दोनों पे बात करूंगा। फिर छात्रों का कुछ सवाल है जिनको ओरली कवर करने वाला हूं। जैसे कि छात्रों के खाते में पहले राज्यांश का चालीस फीसदी भेजने का है नियम। बता दें एस सी एस टी छात्रों का को चालीस फीसदी भुगतान राज्य सरकार और साठ फीसदी भुगतान जो है वो करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी कि केंद्र सरकार। अब मामला यहाँ फंस रहा है कि भाई जिन छात्रों को अभी पहला किस्त भी नहीं मिला है एस सी कैटेगरी के छात्रों को, और पहला किस्त कौन देता है? राज्य सरकार, और राज्य सरकार कितना देता है? Forty percent. अब जब वही नहीं मिला है तो सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा जा रहा है कि भाई जब राज्य सरकार ने ही पैसा नहीं दिया तो हम बचा हुआ पैसा कैसे दें, यानी कि जिन छात्रों का पहला इंस्टॉलमेंट नहीं आया है उनका सेकंड इंस्टॉलमेंट आने का कोई जिक्र नहीं, यानी कि अगर स्टेट शेयर का पैसा नहीं मिला है तो आपको सेंट्रल शेयर का पैसा नहीं दिया जाएगा, सीधे और सरल शब्द। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि राज्यांश मिले तो अट्ठावन हज़ार से अधिक से ज़्यादा छात्रों की होगी शुल्क भरपाई। ध्यान से समझो बात को, सारी चीज़ों को मैं बहुत अच्छे तरीके से कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। प्रदेश में एस सी एस टी के अट्ठावन हज़ार तीन सौ तेरह छात्रों की शुल्क भरपाई राज्यांश के फेर में अटक गई है, यानी कि अगर स्टेट गवर्नमेंट पैसा देती है तो बाकी का जो पैसा है, यानी कि फीस रिम्बर्समेंट जिसको कहते हैं हिंदी में शुल्क भरपाई, वो पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। मगर प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि भाई स्टेट गवर्नमेंट पैसा ही नहीं दे रही है। ऐसे में इन छात्रों का scholarship आने के जो चांसेस हैं वो बेहद कम हैं कि न के बराबर हैं। अब इन छात्रों को शिक्षण संस्थानों की लापरवाही समेत कई कारणों से योजना का लाभ नहीं मिल सका था। केंद्र सरकार ने छात्रों को राहत देने के लिए नए वित्तीय वर्ष में उनके आवेदन को नए सिरे से अग्रसारित करने की अनुमति दे दी थी, पर वित्त वर्ष पर वित्त विभाग ने अब तक राज्यांश का भुगतान जो है उसको लेकर हरी झंडी नहीं पेश की। इसका मतलब है कि अभी तक बजट पास नहीं किया गया और इसका सीधा सा मतलब है कि अब किसी प्रकार की कोई छात्रवृत्ति नहीं भेजी जाएगी। जी हाँ, कुछ लोग आपसे कह रहे होंगे आज आएगी, कल आएगी, इस दिन आएगी, उस दिन आएगी, मगर हकीकत मैं आपको बताऊंगा, कड़वा है मगर सच है, वो ये कि पैसा जो है वो अब नहीं भेजा जाएगा। क्योंकि आपकी जानकारी के लिए बता दूं, सितंबर फर्स्ट से post matric other than inter का scholarship के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगस्त एंड तक या मिड अगस्त में भी प्री मैट्रिक के छात्रों के लिए जो पोर्टल है उसको खोल दिया जाए फॉर्म भरने को लेकर। तो ऐसे में चांसेस न के बराबर हैं। हालांकि पूरा अपडेट जो है उसको मैं कवर कर देता हूँ। पिछले वित्त वर्ष में एस सी एस टी के तमाम छात्रों को शिक्षण संस्थानों के स्तर से डाटा फॉरवर्ड न करने, रिजल्ट देर में घोषित व विश्वविद्यालय व मान्यता देने वाली एजेंसियों की सीट। ओवरऑल ये है मेरी भाई कहानी की, समझ रहे हो। मैंने बात किया जब यह अपडेट, ये आर्टिकल कल के न्यूज़पेपर में निकला था। मेरे पास कल थोड़ा टाइम नहीं था और मुझे बजट का भी हाल जानना था, तो मैं कल वीडियो नहीं अपलोड किया। मैं वीडियो देखिए, scholarship का पैसा चेक करना हो या फिर स्टेटस, आपको क्रोम पर सरकारी जॉब फाइंड टाइप करके सर्च कर देना है। जैसे आप टाइप करके सर्च करोगे पहला इंटरफेस खुल जाएगा, क्लिक करना है, आप डायरेक्टली होम पेज पे चले आओगे। होम पेज पे आते ही यहाँ से आप एसएससी या फिर जो भी जॉब वैकेंसी है, रजिस्ट्रेशन, एडमिट कार्ड, रिजल्ट, इन सारी चीज़ों को तो जान सकते हो, लेकिन यूपी scholarship status एक जो पेज है वो साफ साफ मेंशन आउट आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी आपका कैटेगरी है आप अपना स्टेटस देख सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ से आप पीएफएमएस के थ्रू अपना पैसा भी चेकआउट कर सकते हो। छात्रों से मैं अनुरोध करूँगा कि आप यहाँ से भी विजिट करके पैसा देख लो और बैंक का डायरेक्टली बैलेंस चेक करके भी पैसा आप चेक कर लो, समझ गए। तो स्टेटस चेक करने के लिए आप सरकारी जॉब पॉइंट पे विजिट करके सारा डाटा वीडियो आज अपलोड कर रहा हूँ एक दिन बाद, लेकिन इसमें मैं अलग बताने वाला हूँ असलियत और हकीकत क्या है। लोग सिर्फ अपडेट और आर्टिकल पढ़ के निकल लिए होंगे, मैं आपको उसके पीछे की कहानी बताने वाला हूँ कि मैंने भी अधिकारियों से कल जब बात किया तो उन्होंने साफ-साफ कहा है वो अपने पुराने कहे हुए बातों पर अड़े हुए हैं और उन्होंने पहले ये कह रखा है कि पैसा अब किसी भी कैटेगरी के छात्रों को स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा नहीं दिया जाएगा, और वही बात सामने आ रही है हर एंगल से। तो चलिए, जो भी है यही अपडेट है। I hope, मैं जानता हूँ कि वीडियो आपके लिए उस मामले में गुड न्यूज़ वाली नहीं है, लेकिन हाँ, आपको बता दूं एक कहानी कि राज्य सरकार ने कह रखा है कि एससी कैटेगरी के छात्रों को हम नए सिरे से सारी चीज़ों को जांचेंगे, उसके बाद बजट रिलीज़ करके इनको पैसा देंगे, मगर अभी दिए नहीं हैं। अब ये देखो जो भी करें वो अलग बात होगी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी का मिलेंगे किसी नए वीडियो में। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो सभी लोग, जितने लोग वीडियो देख रहे हो, और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो सभी लोग जुड़ जाओ, समझ गए। चलिए जय।